नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। भारतीय सेना में काम करना बड़े गर्व की बात होती है। इससे अच्छा देश सेवा का कोई और कार्य नहीं हो सकता। इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि भारतीय सेना में जाने के लिए क्या करें और भारतीय सेना में जाने का सही रास्ता क्या है। Indian Army या भारतीय सेना में जाने के दो तरीके हैं। पहला, आप या तो सैनिक जीडी, सेंट्रल ट्रेडमैन, लिपिक जैसे पदों पर टेंथ या ट्वेल्थ के बाद जा सकते हैं या फिर एनडीए के द्वारा सीधा सेना में अधिकारी बन सकते हैं। सेना में सिपाही की भर्ती के लिए भारतीय थल सेना हर वर्ष हजारों पदों पर आवेदन मंगाती है। पिछले वर्ष से यह प्रक्रिया भी ऑनलाइन हो गई है। यदि आप भी भारतीय सेना का हिस्सा बनना चाहते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद आपको फिजिकल, मेडिकल और लिखित परीक्षा से गुजरना होगा। इन सब टेस्ट में अलग-अलग नंबर निर्धारित होते हैं, जिनको मिलकर मेरिट लिस्ट बनाई जाती है, जिसके आधार पर आर्मी में सिलेक्शन होता है। आइए विस्तार से जानते हैं इन टेस्ट के बारे में। फिजिकल टेस्ट, इसमें 1600 मीटर की दौड़, इसमें आवेदक को ग्रुप एक में पाँच दशमलव चालीस सेकंड का समय मिलता है और ग्रुप दो में पाँच दशमलव इकतालीस सेकंड से छह दशमलव बीस सेकंड तक का समय मिलता है। इस दौड़ को निर्धारित समय में पूरा करना होता है। इसके लिए निर्धारित नंबर 60 ग्रुप एक और 48 ग्रुप दो के लिए हैं। बीम पर पुल अप्स, इसमें आवेदक जितने ज्यादा पुल अप करता है उसे उतने ही ज्यादा नंबर मिलते हैं। अधिकतम नंबर इसके लिए 40 निर्धारित है, जो अधिकतम 10 पुल अप करने के बाद मिलते हैं। 9 फीट लंबी कूद, इसमें आवेदक को पास होना अनिवार्य है। शारीरिक संतुलन, इसमें भी आवेदक को पास होना अनिवार्य है। इसके बाद होता है मेडिकल टेस्ट। तो आइए जानते हैं मेडिकल टेस्ट के बारे में। फिजिकल टेस्ट होने के बाद आपका मेडिकल टेस्ट किया जाता है, जिसमें आपकी फिटनेस और बॉडी और अन्य कुछ टेस्ट लिए जाते हैं, जो सिद्ध करते हैं कि आप पूरी तरह से फिट हैं। फिजिकल और मेडिकल के बाद आवेदक को छोटी सी लिखित परीक्षा से भी गुजरना होता है। कुछ पोस्ट जैसे clerk, steno, store keeper, assistant आदि पदों के लिए टेस्ट ज्यादा मायने नहीं रखता, क्योंकि उनकी इसी टेस्ट के नंबर के आधार पर मेरिट लिस्ट बनती है। इस तरह से इन सभी प्रक्रिया को पास करके जो कैंडिडेट आगे बढ़ते हैं उन्हें आर्मी द्वारा ट्रेनिंग देकर बॉर्डर पर भेज दिया जाता है। तो ये थी सेना से जुड़ी जानकारी। ऐसे ही वीडियोस के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगले वीडियो तक के लिए विदा, नमस्कार।